नमस्कार दोस्तों, SARKARI MASTER YouTube channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। UPTET परीक्षा को लेकर के काफ़ी बड़ी अपडेट सामने निकल करके आ रही है। जैसा कि आप सब लोग को मालूम है कि अभी हाल ही में दोबारा शिक्षा मंत्री जी ने UPTET परीक्षा को लेकर के बयान दिया कि ये परीक्षा जो है वो हर संभवतः कोशिश ये की जाए कि दिसंबर के महीने में करा ली जाए, क्योंकि सरकार इस बात को बहुत अच्छी तरीके से जानती है, एक बार अगर आचार संहिता लग गई तो कोई भी काम जो है वो आगे नहीं कर सकते। तो ऐसे में सबसे पहले प्राथमिकता है सरकार की कि UPTET की परीक्षा को कराया जाए। जिस तरीके से पीएनपी सचिव का बयान आया था, आप लोगों को मालूम होगा आज से लगभग तीन चार दिन पहले कि दिसंबर के महीने में जो परीक्षा है उसको कराना संभव नहीं है, तो उसके दूसरे दिन ही जो है वो शिक्षा मंत्री जी के द्वारा दोबारा से बयान आया कि ये परीक्षा जो है वो अब दिसंबर के महीने में ही कराई जाएगी। मैंने कल इस पर आप लोगों को वीडियो भी बनाया था, आप लोग देख ही सकते हो, ठीक है। ये सात दिसंबर की न्यूज़ है। कल मैंने बताया था कि टीईटी इसी महीने तारीख जल्द होगी घोषित, ठीक है, ये द्विवेदी जी ने कहा था, ठीक। तो काफ़ी बड़ी अपडेट सामने निकल करके आ रही है। UPTET परीक्षा में नकल को रोकने के लिए बहुत बड़े अब जो कदम है उठाए जाएंगे, और अगर ऐसा होता तो यकीन मानो कि जो फर्जी अभ्यर्थी हैं, ठीक है, उनको तो बिल्कुल बाहर कर दिया जाएगा। और क्या कुछ नया बदलाव आप लोगों को देखने को मिलेगा, पहले तो मैं बता दूं आप लोगों को कि जो परीक्षा केंद्रों की बात चल रही थी, पहले अखबारों के माध्यम से ये बताया गया कि परीक्षा केंद्रों में बदलाव नहीं होगा, बट आप लोगों को हम बता दें कि परीक्षा केंद्रों में भी बदलाव जो है वो किया जा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हो UPTET 2021 exam new date जो है वो एडमिट कार्ड के जल्दी से जारी होगी, फिर से जारी होंगे UPTET के एडमिट कार्ड, और कुछ सेंटरों में भी करे जाएंगे बदलाव। मतलब यह है कि जो संदिग्ध सेंटर हैं, ठीक है, उनमें बदलाव जो है वो देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो मंत्री जी इन्होंने कहा है कि आप देख सकते हो, शिक्षा मंत्री ने यह भी बताया, शिक्षा मंत्री ने यह भी बताया कि पेपर प्रिंटिंग का काम गोपनीय दस्तावेजों के प्रिंटिंग प्रेस के पास ही दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि पेपर अन्य राज्यों की प्रिंटिंग प्रेस में से लगभग एक हज़ार किलोमीटर की डिस्टेंस होगी। मतलब अपने उत्तर प्रदेश में पेपर होना है तो इसका जो पेपर है लगभग एक से डेढ़ हज़ार किलोमीटर दूरी पर जो है वो छापा जाएगा। इस बार सभी तैयारी पूरी कर ली जाए और UPTET की नई एग्ज़ाम डेट जो घोषित जल्द ही कर दी जाएगी। आप लोग को मालूम है कि दिसंबर के महीने में होने की पूरी पूरी संभावना है। अब यहाँ पे देख सकते हो जो नए नियम हैं वो ये हैं कि बेसिक शिक्षा मंत्री, आप यहाँ पे देख लीजिएगा कि लिखा हुआ है कि बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने बताया कि पेपर लीक की घटना से सबक लेते हुए इस बार परीक्षा के लिए कई बदलाव किए जा रहे हैं। कोई बाहरी सॉल्वर परीक्षा ना दे सके, इसके लिए ओएमआर सीट की कोडिंग की जा रही है, जो परीक्षार्थियों के आधार नंबर से लिंक किया जा सकता है। इसके प्रयास किए जा रहे हैं। Paper booklet non touchable packets में परीक्षा केंद्र तक कड़ी सुरक्षा में पहुंचाए जाएंगे। तो अब ये जो है वो काफ़ी सख्त नियम जो है अपना रहे हैं सरकार, और ये अच्छी बात भी है। सबसे बढ़िया ये लगा कि ओएमआर सीट को अब सीधे सीधे जो आधार नंबर से लिंक कर दिया जाएगा। मतलब ये है कि कोई भी फर्जी अभ्यर्थी अब जो है वो परीक्षा दे ही नहीं सकता है। अभी तक मैंने आप लोगों को बताया था कुछ इस तरीके के भी कैंडिडेट सामने निकल करके आए थे जो एडमिट कार्ड को एडिट करने के बाद में जो है वो फर्जी अभ्यर्थियों से परीक्षा दिलवा देते थे अपनी। जो रियल लड़का होता था वो नहीं जाता था, जो फर्जी अभ्यर्थी होते थे वो अंदर चले जाते थे। बट अगर इस तरीके की अगर सुविधा हो जाएगी, इस तरीके का अगर प्रोसेस लागू हो जाता है, ओ एम आर सीट में जो है वो आधार नंबर से लिंक कर दिया जाएगा, तो इस तरीके की घटना जो है वो काफ़ी हद तक रुक जाएगी। क्योंकि आप लोग को मालूम है जब रियल आधार कार्ड जो ओ एम आर है वो आधार से लिंक होगी, तो अगर कोई स्कैन करके भी एडिट करके भी आधार कार्ड अंदर ले जाता है तो रियल आधार कार्ड है वो दिख जाएगा, ठीक है। रियल आधार कार्ड से अगर उसकी मैचिंग की जाएगी तो वो अभ्यर्थी जो पकड़ा जा सकता है। तो ये काफ़ी अच्छे नियम है। और अब आप लोग ये, ये तो मैं कह सकता हूँ कि अब जो परीक्षा है काफ़ी हद तक जो है वो आप लोगों की पारदर्शी होने की संभावना है। देखिए सरकार की तरफ से पूरी की पूरी कोशिश यही है कि परीक्षा को जो पारदर्शी ही बनाया जाए और, और जल्द से जल्द परीक्षा कराई जाए, ठीक है। तो कुछ नए बदलावों के साथ में जो आप लोगों को परीक्षा जो है देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर आप देख ही सकते हो उन्होंने ये भी कहा है, उन्होंने बताया कि हर छात्र के लिए एक अलग लिफाफे में प्रश्न पत्र, मतलब इस बार जो आप लोगों को पेपर मिलेगा, पहले क्या होता था, पहले प्रश्न पत्र खुले मिलते थे, ठीक है, एक बंडल आता था। अब उसमें से होता ये था कि पेपर जो है वो कॉपी कर लेते थे और दोबारा सील लगा कर देते थे। बट इस बार ऐसा होगा कि आप लोगों को हर एक अभ्यर्थी को लिफाफा दिया जाएगा, उस लिफाफे में आप लोगों का ऊपर नंबर लिखा होगा, ठीक है, जो भी नंबर होगा उनके हिसाब से, और अंदर ओ एम आर सीट और पेपर होगा। तो इसके हिसाब से जो है आप अब परीक्षा दे पाएंगे। और ये काफ़ी अच्छे तरीका भी है मुझे लगता है, क्योंकि अगर आपका पास खुला लिफाफा है तो समझो कि पेपर जो है वो पहले ही से निकला हुआ था, ठीक। तो इस तरह की घटना नहीं होगी, क्योंकि अभी तक होता ये था कि टीचर एक लिफाफा लेकर के आता था, केवल उसी से जो है वो निकालता था पेपर, ठीक, और सबको बांट देता। बट अब हर एक कैंडिडेट को अलग अलग लिफाफे मिलेंगे, O M R sheet Aadhaar link से, आधार नंबर से लिंक हो जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छे नियम है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को अपनी तैयारी पुख्ता रखनी चाहिए और अब कुछ ही दिनों में जो है वो एडमिट कार्ड भी जारी हो सकते हैं, क्योंकि परीक्षा का ऐलान जो है वो इसी महीने कर दिया गया है। बार बार जब मंत्री जी बोल रहे हैं कि परीक्षा जो है वो इसी महीने होगी, इसी महीने होगी, तो कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई लगती है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि परीक्षा इस महीने नहीं होगी। अब देखो, अगर आपको लगता है कि परीक्षा इस महीने नहीं होगी तो आप तैयारी ना करिएगा, और लगता है कि परीक्षा इस महीने होगी जो तो देखिए परीक्षा इस महीने होने की पूरी पूरी संभावना है, सो आप लोग अपनी तैयारी करते रहिएगा। ये बात बेसिक शिक्षा मंत्री जी भी बोल चुके हैं कि छात्रों को अपनी तैयारी करनी चाहिए और तैयारी अपनी कंप्लीट रखनी चाहिए। इसके अलावा योगी आदित्यनाथ जी भी ये बोल चुके हैं कि परीक्षा जल्द से जल्द कराई जाएगी। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी अपनी प्रिपरेशन पर फोकस करिएगा, जो इधर उधर की बातें हैं उन पर ज़्यादा ध्यान ना दीजिएगा, ठीक है। एक चीज़ मैं आप लोगों को शेयर करना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर हमारा जो है वो कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, लाइफ में अच्छा नहीं हो रहा है। तो देखिए याद रखिएगा कि ज़िंदगी आसान नहीं होती है, उसे आसान बनाना पड़ता है। कुछ अंदाज से और कुछ नज़रअंदाज से। तो जो नेगेटिव बातें करते हैं उनको आप नज़रअंदाज ही कर दो तो अच्छा रहेगा, क्योंकि वो आप लोगों पर काफ़ी ज़्यादा हावी हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके दिमाग में कुछ इस तरीके की बातें चलती हैं, मुझे समझ नहीं आता ये लोग जो है नकारात्मक बातें करते ही क्यों हैं। क्योंकि आप लोग को मालूम है छात्र जितना ज़्यादा पॉजिटिव बातों से प्रभावित नहीं होता है, उससे ज़्यादा एक नकारात्मक बात से जो प्रभावित हो जाता है। तो मैं यही कहूँगा कि जो नकारात्मक सोच रखते हैं उनसे दूरी बना लीजिएगा आप लोग, अगर आपको अपनी ज़िंदगी में सफलता पानी है तो। देखिए परीक्षा तो बहुत छोटी सी एग्ज़ाम है, इसमें तो सफलता मिल ही जाएगी, बट अगर आपको ज़िंदगी में भी सफल होना है तो आप जो लोग हैं ना इस तरीके की बातें करते हैं इनको नज़रअंदाज करना सीखेगा। और फिर भी आपको जो भी लगता है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए अब हम मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and.